दीपावली पांच तेवहारों का एक तेवहार है इन तेवहारों में सबसे पहला तेवहार धन तेरस का होता है धन तेरस के दिन भगवान धनवंतरी देवी लक्षमी भगवान कोवेर की पूजा की जाती है यह माना जाता है कि धन तेरस के दिन सोना खरीदने से उस सोने में स सोनर लंडी समय तक चलता है और बेहद लाबकारी होता है आसरा जियोतिसकेंद के जियोतिसी पंडित अनिल कुमार पांडे बताते हैं कि तेरस पर सोना खरीदने के लिए 10 नवंबर को 11 बच कर 21 मिनट दिन से 11 बच के 20 मिनट रात हस्त नक्षत होने के कारण यह सामान महूर्थ है इस महूर्थ में सोना खरीदना अती उत्तमफल वाला होगा अगर इस महूर्थ में सोने की खरीदी नहीं हो पाई तो इसके बाद दिन का बिशना के 13 मिनट से पांच बच City मिनट तक इसे ही से लगने का महूर्थ रात में 12 के 22 बच के बाइस मिनिट से नोगने का महूर्थ 11 नवंबर 2027 कर एक मिनिट से सबाह 2027 मिनिट तक है कि देखिए कि धन तेरस के तिन खईदारी का विशेश महात् Speed Knight lesnate इंडेटने पर कहा जाता है कि उडिता सोन आप क्वेड रवं वो तेरा गुनें कुछ दूनों में हो जाएगा अर्थात अगर आप धंतेरस को सोना खरीदते हैं तो आप लगातार 13 बार सोना खरीदने की आपकी ऐसे दुनेगी और आपके घर में धंकी मात्रा में अत्यंत ब्रद्धी होगी महुर्द चिंत्रामणी गरंथ के अनुसार सोना खरीदने के लिए 20 बर्ष हस्त्र अच्छत्र बड़ा सुम्न अच्छत्र है और यह नच्छत्र घुवन विजय पंचान के अनुसार 10 नौमबर को रात के 11 बज़ के अठाउन में तक रहेगा हस्त अच्छत्र में सोना खरीदना अत्यंत सुम्न अच्छत्र में महुर्द चिंत्रामणी गरंथ में के अनुसार अच्छत्र प्रकण के उनुस्वे स्लोक के अनुसार ऐसा कहा गया है इसके अलावा अगर मालीजे आप शायंकाल से ले करके और रात की 11 ठाउं तक नहीं करीश सकते हैं तो मेश लगन में, सिंग लगन में और बिश्चिक लगन में भी आप खरीश सकते हैं मेश लगन 10 नौमबर को 4 बज़ के 13 मिनट से 5 बज़ के 14 मिनट सायंकाल को है सिंग लगन 12 बज़ के 22 मिनट रात्री से 2 बज़ के 35 मिनट तक है और बिश्चिक लगन अगले दिन 7 बज़ के 1 मिनट से 9 बज़ के 17 मिनट तक है अथा ये सभी समय सोना खरीदने के लिए अत्यत अनकूल है